नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हमारे पास ये hair dryer repair होने के लिए आया है, तो देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। दोस्तों इसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें चलते चलते यहाँ से धुआं निकला है कहीं से, तो हमें सबसे पहले इसको टेस्ट करते हैं। दोस्तों ये हमारे पास सप्लाई है, हमने सप्लाई दी, देखिए हमने ऑन किया, देखिए नहीं चल रही, देखिए बिल्कुल नहीं, देखिए चल नहीं रहा, देखिए। तो जबकि हमारे बोर्ड में लाइट है, देखिए कहीं आप ये समझो कि इसमें लाइट, देखिए देखिए दिख रहा होगा आपको, देखिए लाइट इसमें है। तो मैं आपको इसको खोलकर हम इसको चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए तो यहाँ पे दो स्क्रू लगे हैं, हमको इसको खोलना है। देखिए यहाँ से इसे जो दो स्क्रू लगे हैं उसको खोल लेंगे और यहाँ से ये हमारा ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ से इस तरह, यहाँ से देखिए यहाँ पे कोई नहीं पेच होता दोस्त, यहाँ पे कोई पेच नहीं होता देखिए। और एक को आराम से इस देखिए बड़ी आराम से खुल गया। तो अब हमें इसमें चेक क्या करना है कि सबसे पहले तो हमें इसकी वायर चेक करनी है दोस्तों, कहीं से कटी बटी तो नहीं। देखिए सबसे पहले तो हमें इसकी वायर को चेक करना है, जो कि हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे वायर को। देखिए ये हमारा हॉट वाला स्विच है और ये हमारा पंखे वाला स्विच है। जो रेड कलर का होता है ये हॉट वाला होता है और ये हमारा पंखे का होता है। तो हमें इसको देखिए यहाँ पे दो वायर लगे हैं, चेक करते हैं। देखिए मल्टीमीटर को हमें कंटिन्यूटी रेंज में रखना है। देखिए देखिए और एक वायर हमें यहाँ पे देखिए ये नीली वायर यहाँ पे आ रही है, देखिए यहाँ भी नहीं चल रहा देखिए। और एक ये हमारी ब्राउन कलर की है, देखिए यहाँ पे, यहाँ भी नहीं शो कर रहा और यहाँ भी। इसका मतलब है हमारी एक बार कहीं से क्रैक है। देखिए देखिए हमारी जबकि नीली वायर तो हमारी सही है और हमारी जो ब्राउन कलर की वायर है वो हमारी ख़राब है। तो अब इसमें दोस्तों करना क्या है, आप हमने देखिए ये देखिए, देखिए आपको इसमें देखिए ये हमारे ये देखिए आप यहाँ से ये जल चुकी, देखिए कस्टमर ने सही कहा था कि यहीं से ये उसमें धुआं निकला है। देखिए तो अब हम इसमें क्या करेंगे, इसको यहाँ से इसको काटेंगे, इसको काट कर हम इसकी चेक करेंगे दोस्तों कि ये हमारी वायर सही है या नहीं। देखिए यहाँ से हमने काटा और इसको हमें यहाँ से को छील लेना है दोस्तों। इसमें दो वायर होती हैं, ठीक है। हमने इसको दो वायरों को छीला और देखिए, और अब हमें मल्टीमीटर से इसको चेक करेंगे भी हमारी वायर सही है या नहीं। देखिए आप चाहें तो देखिए हमने इस तरह इसको जोड़ा, देखिए यहाँ से जोड़ा, आप इस तरह जोड़कर सीरीज पे भी चेक कर सकते हैं और मल्टीमीटर से भी। देखिए देखिए हमारी वायर बिल्कुल ओके है। वो दो जो प्रॉब्लम थी यहीं से थी। और अब हमें इसमें लगाकर चेक करना होगा कि हमारा जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व होता है या नहीं। जहाँ पे लगी थी वायर वहीं पे हमें इसकी वायर को लगाना है। सबसे पहले हमें वायर को शोल्डरिंग कर लेना है। देखिए हमने शोल्डरिंग किया और देखिए अब आप जहाँ पे हमने एक वायर जहाँ पे लगी है वहीं पे हमने वायर लगानी है। देखिए इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है वो इसमें वायर की आती है, जहाँ इसमें ये पंखे की। देखिए हमने इसको यहाँ पे जिस तरह था वहीं हमें लगाना है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारी वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और देखिए जो दूसरी वायर है वो हमारे ये बटन है पुश इस पे लगी है। देखिए यहाँ पे देखिए अब हमें इसी पे ही हमें दूसरी वायर भी यहाँ पे लगानी। देखिए हम इस वायर को काट कर निकाल देंगे। देखिए तो अब हमें यहाँ पे ही इसकी वायर को लगाना है। पहले हमें इस पे शोल्डरिंग कर लेंगे थोड़ा सा, ताकि जो हमारा शोल्डरिंग जो जब करेंगे तो अच्छी तरह शोल्डरिंग हो जाए। देखिए ये हमारा शोल्डरिंग हो चुका है। तो अब हमें सही से इसको सेटिंग करके आपको लगाकर चलाकर दिखाते हैं दोस्तों भी चलता है कि नहीं। अब हमें इस जिस तरह से हमने खोला उसी तरह हमने इसको फिटिंग करना। देखिए यहाँ पर ये स्विच लगा और यहाँ पर ये हमारा एयर वाला स्विच लगा। देखिए यहाँ पर लगा। इसमें दोस्तों सेटिंग सेटिंग होती है इसमें, ये जहाँ पे ये देखिए ये अपने आप इसमें सेटिंग हो जाती है संचा जहाँ भी इसका बना है। देखिए और यहाँ पर इसको इस तरह से जो हमारी वायर निकली हुई है देखिए वो वहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह सेटिंग करनी है ताकि कोई हमारी वायर कहीं भी लगे ना। देखिए देखिए हमारी सेटिंग है। तो अब हमें इसको यहाँ पे ये लगाना है, इसका वायर वाला। देखिए तो अब हमें इसको फिटिंग करके चेक करेंगे। देखिए एक बारी हम दोस्तों पे पेच नहीं लगाएंगे, हम एक बार इस पे देखिए हमने इस तरह का सा देखिए लग गया। अब हम टेस्ट करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों आपको आवाज़ सुन रही होगी, देखिए देखिए देखिए। तो अब हम इसके पेच लगाएंगे, जहाँ दो पेच लगे हैं वो हम इसके टाइट कर देंगे। तो दोस्तों आप भी इस तरह से इसको घर पर रिपेयर कर सकते हो। और सबसे ज़्यादा मैंने पहले ही आपको बताया है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आती है वो हमारी वायर की ही आती है। आप चाहें तो इसमें न्यू वायर भी डाल सकते हैं। देखिए देखिए देखिए। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।